नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है competition Community में। कल के वीडियो में हमने जाना था कि छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा जो वर्ष 2020 और 21 का बजट प्रस्तुत किया गया है, उस बजट में छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य संबंधी सेवाओं के लिए किस प्रकार से प्रावधान किए गए हैं, या फिर छत्तीसगढ़ में स्वास्थ्य संबंधी जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उन योजनाओं में किस प्रकार से प्रावधान किया गया है। इसके अलावा कल हमने ये भी जाना था कि इसी बजट में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा युवाओं के लिए कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं, इसके बारे में भी हमने कल चर्चा किया था। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कृषि, पशुपालन या फिर मत्स्य पालन के क्षेत्र में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं या फिर कौन सी नई योजना शुरू की गई है। इसके अलावा आज के इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि सिंचाई के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ सरकार ने इस बजट में कौन-कौन से प्रावधान किए हैं। तो इन पर हम एनालिसिस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप घर बैठे अपने समय को बेहतर तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हो, अगर आप घर में बैठकर अपने समय को व्यर्थ नहीं करना चाहते हो, आपकी जो तैयारी की कंसिस्टेंसी है वो ब्रेक ना हो, आपका जो फ्लो चल रहा है पढ़ाई का वो ना ब्रेक हो, तो आप हमारे इस मोबाइल कोर्स से जुड़कर घर बैठे बहुत आसानी से तैयारी कर सकते हो। अगर आप किसी भी छत्तीसगढ़ के गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से आप बहुत आसानी से कर सकते हो। आगामी 500 छात्रों के लिए इस मोबाइल कोर्स की कीमत जो है बयालीस सौ से घटाकर तीन हज़ार रुपये कर दिया गया है। अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज में भी मोबाइल कोर्स अवेलेबल है। तो इस मोबाइल कोर्स में आपको ठीक वैसी ही फीलिंग आएगी जैसे आप क्लासरूम में स्टडी करते हो। तो सीमित समय है, आप चाहो तो इस मोबाइल कोर्स के जरिए आप घर बैठे बहुत आसानी से तैयारी कर सकते हो। तो हम लोग बात कर रहे थे कि बजट 2020 और 21 में छत्तीसगढ़ सरकार ने कृषि, इसके अलावा पशुपालन, इसके अलावा मत्स्य पालन और सिंचाई के क्षेत्र में कौन-कौन से प्रावधान इस बजट में किया गया है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगा कि 2019 और 20 का जब बजट आया था तो उसमें किसानों की कर्ज माफी से संबंधित प्रावधान किए गए थे, जो कि लगभग 10,000 करोड़ रुपए का था। इसके अलावा उसी साल के बजट में नरवा, गरवा, घुरवा, बाड़ी से संबंधित प्रावधान किए गए थे, जो आज के समय में छत्तीसगढ़ की सबसे महत्वाकांक्षी योजना मानी जाती है। इस साल के बजट में जो सबसे बड़ा प्रावधान किया गया वो है आपका राजीव गांधी किसान न्याय योजना। इस योजना के बारे में हम लोग जानेंगे, लेकिन उससे पहले समझ लो कि इस योजना में कितने का प्रावधान किया गया है। तो इस योजना में आपका प्रावधान किया गया है 5100 करोड़ रुपए का। किन लोगों को इस योजना का फायदा मिलेगा? तो समझिए कि छत्तीसगढ़ सरकार ने अनाउंसमेंट क्या किया था। छत्तीसगढ़ सरकार ने यह घोषणा किया था कि छत्तीसगढ़ में 85 लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी की जाएगी, इतना लक्ष्य रखा गया था। और ये कहा गया था कि छत्तीसगढ़ के किसानों को 2500 रुपये पर क्विंटल के हिसाब से धान खरीदा जाएगा। लेकिन छत्तीसगढ़ सरकार और केंद्र सरकार के बीच में टकराव हुआ। केंद्र सरकार का कहना था कि अगर आप 2500 रुपये पर क्विंटल के हिसाब से धान खरीदोगे तो हम आपके धान को नहीं खरीदेंगे, यानी कि केंद्रीय पूल में छत्तीसगढ़ का धान नहीं खरीदा जाएगा।
तो इसके दबाव में छत्तीसगढ़ सरकार ने 1815 और 1835 रुपये में ही धान खरीदी की। लेकिन यहाँ पर छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा किसानों को कहा गया कि हम आपके धान को 2500 रुपये में ही खरीदेंगे, लेकिन जो बाकी का समर्थन मूल्य है छह सौ पचासी रुपये, उसे हम एक स्कीम के तहत देंगे। इसके लिए एक कमेटी का भी गठन किया गया था कृषि मंत्री रविंद्र चौबे की अध्यक्षता में, जिसके बाद इस बजट में एक नई योजना की घोषणा की गई। उस योजना का नाम है राजीव गांधी किसान न्याय योजना। तो किसानों को पर क्विंटल छह सौ पचासी रुपये अलग से प्रदान करने के लिए इस योजना के तहत 5100 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया। ध्यान रखिएगा, यह योजना आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जो आपका पेपर नंबर फाइव है, चाहे छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था हो गया या फिर जो छत्तीसगढ़ का भूगोल हो गया, वहाँ आप इसका वैल्यू एडिशन कर सकते हो। या फिर पेपर नंबर सेवन में योजना से संबंधित अगर क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो वहाँ भी इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो बहुत ध्यान से करिएगा छत्तीसगढ़ राजीव गांधी किसान न्याय योजना के बारे में। प्रावधान कितने का है? 5100 करोड़ रुपए का। इसके बाद यहाँ पर कुछ राष्ट्रीय योजनाएं जो चलाई जा रही हैं कृषि के क्षेत्र में, उन योजनाओं में छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कौन-कौन सा प्रावधान किया गया है उसके बारे में भी हम लोग यहाँ पर जानेंगे। देखिए, यहाँ पर जो भी मैं केंद्रीय योजनाओं के बारे में बताने वाला हूँ, तो केंद्र सरकार की जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उसमें 60% का जो हिस्सेदारी है, यानी कि जो 60% का फंडिंग है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से किया जाता है और जो 40% का फंडिंग है वो राज्य सरकारें वहन करती हैं। तो कौन-कौन सी ये योजना है? सबसे पहला प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। इस योजना के लिए छत्तीसगढ़ सरकार ने तीन सौ छियासठ करोड़ रुपए का प्रावधान किया है वित्त वर्ष 2020 और 21 के लिए। इसके अलावा राष्ट्रीय कृषि विकास योजना, इसके लिए आपका 370 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। एकीकृत बागवानी योजना, इसके लिए इसमें 205 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। जैविक खेती मिशन, इसके लिए 20 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, इसके लिए आपका 110 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। तो ये कुल पांच योजनाएं ऐसी है जो कि केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही योजना है, लेकिन इसमें जो फंडिंग होता है केंद्र सरकार का 60% होता है और राज्य सरकार का 40% होता है। उसी के मद्देनजर राज्य सरकार ने अपने बजट में इन योजनाओं के लिए इस प्रकार से प्रावधान किया है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो सकता है, आप वैल्यू एडिशन कर सकते हो। और ऐसा भी कहा जा रहा है कि जो इस साल बजट प्रस्तुत किया गया है इसमें एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए बहुत कुछ था। तो इस तरह से एग्रीकल्चर सेक्टर में जब आप इससे रिलेटेड पेपर नंबर फाइव में क्वेश्चन अटेम्प्ट करोगे तो इस आधार पे आप यहाँ पर इनका वैल्यू एडिशन कर सकते हो, बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। ठीक है, इसके बाद जो अगली योजना है वो है कृषक जीवन ज्योति योजना। इसमें पाँच एचपी तक के अगर किसान पंप चलाते हैं तो उनको छत्तीसगढ़ में किसी प्रकार से कोई बिजली बिल नहीं लिया जा रहा है। ये घोषणा पिछले साल ही किया गया था और बिजली बिल नहीं भी लिया गया था अगर कोई किसान पाँच एचपी तक का पंप चला रहा हो तो। और इसके लिए छत्तीसगढ़ सरकार 2019 और 20 में छत्तीसगढ़ सरकार ने जो खर्च किया, इन किसानों पर खर्च किया दो हज़ार एक सौ।
करोड़ रुपए और इससे लगभग पाँच लाख छब्बीस हजार किसानों को डायरेक्ट फायदा मिला। और 2020 और 21 में प्रावधान किया गया है इस योजना के तहत 2300 करोड़ रुपए का। फिर से बोल रहा हूं, वो किसान जो 5 एचपी तक के कृषि पंप को चलाते हैं उनसे बिजली बिल नहीं लिया जाएगा और इसके लिए राज्य सरकार ने जो बजट में प्रावधान किया है वो किया है 2300 करोड़ रुपए का। योजना का नाम क्या है? योजना का नाम है कृषक जीवन ज्योति योजना। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो अगला पॉइंट है गौठान समिति, जैसे नरवा, गरवा, घुरवा, बाड़ी। ये सरकार की महत्वाकांक्षी योजना है, इसके बारे में बताने की आपको जरूरत नहीं है। तो इसके अंतर्गत में जो गरुआ है, गरुआ के अंतर्गत में क्या है, गौठान बनाया जा रहा है और उसी गौठान में जो पालतू जानवर हैं उसको रखा जा रहा है और इसको संचालित करने के लिए एक गौठान समिति का गठन किया गया है प्रत्येक गौठान के लिए। और उस गौठान समिति को प्रत्येक महीने दस हज़ार रुपये दिया जाएगा सहायता राशि के तौर पर, ताकि उस गौठान का संचालन अच्छे तरीके से किया जा सके। इसके लिए राज्य सरकार ने बजट का जो प्रावधान किया है वो छः करोड़ रुपए का किया है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ें तो बेमेतरा, जशपुर, धमतरी, बालोद में उद्यानिकी महाविद्यालय स्थापित किए जाने की घोषणा बहुत पहले किया जा चुका है, लेकिन इस महाविद्यालय के स्थापना के लिए जो बजट का प्रावधान किया गया है वो पाँच करोड़ रुपए का किया गया है। फिर से बोल रहा हूँ, बेमेतरा, जशपुर, धमतरी और बालोद में नया उद्यानिकी महाविद्यालय खोला जाएगा ताकि उस क्षेत्र के लोग वानिकी से संबंधित वहाँ पर चीज़ें सीख सकें, कैसे नई नई प्रजातियों के सब्जी उगाए जाते हैं, कैसे कैसे नई प्रजातियों के फूल उगा सकते हो आप। तो इस तरह से बहुत कुछ सीख सकते हो इस महाविद्यालय में। और इस महाविद्यालय की स्थापना के लिए राज्य सरकार ने कितने करोड़ का प्रावधान किया है? पाँच करोड़ रुपए का। उद्यानिकी से रिलेटेड ये यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बन भी सकते हैं, या फिर आप इसका इनडायरेक्टली वैल्यू एडिशन भी कर सकते हो अपने मेंस के पेपर में। प्रावधान पाँच करोड़ रुपए का। एक सवाल यहाँ पर आपके लिए, ये तो हो गया उद्यानिकी महाविद्यालय। अब ये बताइए कि उद्यानिकी विश्वविद्यालय छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थापित किया जाएगा? ठीक है, चलिए प्रश्न का जवाब आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। बेमेतरा और तखतपुर में डेयरी डिप्लोमा महाविद्यालय खोले जाने की बात कही गई थी और इसकी स्थापना के लिए जो बजट में प्रावधान किया गया है वो दो करोड़ रुपए का किया गया है। तो डेयरी डिप्लोमा महाविद्यालय कहाँ खोला जाएगा? आपका बेमेतरा और दूसरा तखतपुर में। ठीक है, और प्रावधान कितने का किया गया है? दो करोड़ रुपए का इस महाविद्यालय को खोलने के लिए। चलिए इसके बाद जो हमारा अगला पॉइंट है वो है फिशरीज पॉलिटेक्निक कॉलेज से रिलेटेड। इस बजट में फिशरीज पॉलिटेक्निक कॉलेज खोलने के लिए बजट में प्रावधान किया गया है।
बताइए आपकी फिशरीज पॉलिटेक्निक कॉलेज कहां पर खोले जाने की घोषणा राज्य सरकार द्वारा की गई थी? मैंने बहुत बार इसको पढ़ाया है, याद आ गया होगा तो बहुत अच्छी बात है, अगर याद नहीं आया है तो फिर से सुन लीजिए। ये बनाया जाएगा आपका ग्राम है राजपुर, धमदा और जिला आता है आपका दुर्ग। यहीं पर फिशरीज पॉलिटेक्निक कॉलेज का स्थापना किया जाएगा ताकि मछली पालन से संबंधित जो भी नया नया इनोवेशन है वो वहाँ पर सीखा जा सके। तो ये हो गया कृषि, पशुपालन या फिर मत्स्य पालन के क्षेत्र में सरकार द्वारा इस बजट में जो जो प्रावधान किया गया है उसके बारे में। इसके बाद अब हम लोग यहाँ पर ये जानते हैं कि सिंचाई के लिए राज्य सरकार ने इस बजट में कौन-कौन से प्रावधान किए हैं। ध्यान रखिएगा, सिंचाई से रिलेटेड जो भी प्रावधान किए गए हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठाकर देख लो मेंस में, सिंचाई से रिलेटेड हर साल एक न एक क्वेश्चन आता है। तो जो भी इस बजट में प्रावधान किया गया है, इन बजट के प्रावधानों का आप वैल्यू एडिशन मेंस में करके आप एक बेहतर उत्तर लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि सिंचाई के क्षेत्र में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं इस बजट में, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले इस बजट में कहा जाता है कि जो वास्तविक सिंचाई क्षेत्र है वो है तेरह लाख हेक्टेयर का, ठीक है, और इस तेरह लाख हेक्टेयर को वर्ष 2028 तक 30 लाख हेक्टेयर बढ़ाने का लक्ष्य रखा गया है इस बजट में राज्य सरकार द्वारा। इसके अलावा पैरी महानदी इंटरलिंकिंग नहर परियोजना के लिए 20 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है। इसके अलावा नाबार्ड की सहायता से जो सिंचाई परियोजनाएं चलाई जा रही हैं उसके लिए छः सौ संतानवे करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है, यानी कि 697 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है जो नाबार्ड की मदद से सिंचाई परियोजनाएं चलाई जा रही हैं उसके लिए। इसके अलावा महानदी परियोजना के लिए दो सौ सैंतीस करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है। लघु सिंचाई परियोजना के लिए यहाँ पर 610 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है। एनीकट या फिर स्टॉप डैम या जो छोटे डैम होते हैं जिसे कि कहीं गांव में या फिर किसी एरिया में पानी एकत्रित करने के लिए बनाया जाता है, उसके लिए बजट में एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है। तो इस तरह से मैंने आपको कुछ पॉइंट्स बताए कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन और सिंचाई के क्षेत्र में इस बजट में कौन-कौन से मुख्य प्रावधान किए गए हैं। अगर आप सिर्फ 10 से 12 जो मैंने पॉइंट बताए इसको आप अच्छे तरीके से कर लेते हो तो भरोसा रखो आप मेंस में बहुत अच्छा स्कोर करोगे, बहुत अच्छा आप वैल्यू एडिशन कर सकते हो। इस तरह से जो मैंने कुछ स्कीम्स के बारे में बताए, जैसे राजीव गांधी किसान न्याय योजना, इसका पेपर नंबर सेवन में भी इस्तेमाल हो सकता है, पेपर नंबर सेवन में डायरेक्ट भी पूछा जा सकता है, इनडायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हो। पेपर नंबर फाइव में आपकी जो छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था है या जो छत्तीसगढ़ का भूगोल है, वहाँ भी आप इन सारे पॉइंट्स का इस्तेमाल बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हमने दो क्षेत्र के बारे में जाना, कृषि का क्षेत्र हो गया या फिर सिंचाई का क्षेत्र हो गया। कल के वीडियो में हमने स्वास्थ्य के क्षेत्र में किस प्रकार से प्रावधान किए गए हैं या स्वास्थ्य के क्षेत्र में जो जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उसमें किस प्रकार से प्रावधान किया गया है, युवाओं के लिए क्या-क्या किया गया है। तो अगले वीडियो में हम लोग कुछ और क्षेत्र के बारे में चर्चा करेंगे। इस बजट में उन क्षेत्रों के लिए कौन-कौन से प्रावधान किया गया है, जैसे आदिवासी क्षेत्र हो गया, औद्योगिक क्षेत्र हो गया, तो इन सब के बारे में भी हम लोग अगले वीडियो में चर्चा करेंगे और देखेंगे कि अगर कुछ योजनाओं को शुरू किया गया है तो कौन सी वह योजना है। इसके अलावा अगर कोई पहले से योजना चल रही है तो उस योजना में किस प्रकार से प्रावधान किया गया है। पूरा एनालिसिस इसके बाद वाले वीडियो में हम लोग पॉइंट वाइज पॉइंट करेंगे, तो देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आते हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। इसके अलावा आप हमारे फेसबुक पेज से जुड़ना ना भूलिएगा। फेसबुक पे सर्च कीजिएगा competition community रायपुर, उस पेज को लाइक कीजिएगा, टेलीग्राम से जुड़िएगा क्योंकि सारे जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशंस होते हैं वो टेलीग्राम पे अवेलेबल करवाया जाता है। तो आप लोग हमसे टेलीग्राम से भी जुड़ना मत भूलिएगा। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Stay home, study at home, thank you.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।